बच्चों में बिस्तर गीला करने की समस्या या फिर बड़ों की ये समस्या होती है कि उन्हें बार-बार toilet आता है और बार-बार जो है उन्हें toilet के लिए दौड़ना पड़ता है। कभी-कभी तो समस्या इतनी बढ़ जाती है दोस्तों कि सोते-सोते जो है बिस्तर ही गीला हो जाता है। ये समस्या वैसे तो बहुत जन को नहीं मिलती है, किसी सौ में से एक आध जन को ये समस्या होती है और महिलाओं की बजाय पुरुषों की ये समस्या ज़्यादा होती है दोस्तों। इसको मेडिकल की भाषा में एनुरेसिस बोला जाता है। इसके कुछ कारण भी होते हैं। कई बार ये हमारे जो मूत्र में इन्फेक्शन हो जाता है उसके कारण हो जाता है, पुरानी कब्ज के कारण हो जाता है, या फिर शाम के समय जैसे आप पानी ज़्यादा पी लेते हैं, दूध वगैरह ज़्यादा पी लेते हैं, मीठा अधिक खा लेते हैं तो उसके कारण भी ये हो जाता है। लेकिन कई इसके दूसरे कारण भी होते हैं। कई बार ये हमारे शरीर में बीमारी के कारण भी होता है दोस्तों। जैसे किसी को हाइपरटेंशन होता है, आई बीपी की समस्या होती है, डायबिटीज या शुगर के पेशेंट होते हैं और कई बार किसी किसी को रीढ़ की हड्डी वगैरह में चोट वगैरह आ जाती है ना, तो उसके कारण भी ऐसी समस्या होने लग जाती है। और हमारे जो बुजुर्ग थे ना, वो तो इस चीज़ को अनुवांशिक कारण भी मानते थे। हमेशा ऐसे बोलते थे कि इसकी मम्मी भी ऐसे करती थी या फिर इसके पापा भी ऐसे करते थे और ये भी ऐसे करते हैं। वो हमारे ही बचपन के किस्से जो है बताने लग जाते हैं। इसके साथ साथ कई बार क्या होता है, हम सपने में इतने ज़्यादा डर जाते हैं कि उसके कारण भी ये समस्या हो जाती है। और जैसे मैंने बताया, महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों में ये समस्या ज़्यादा होती है। कई पुरुष जो होते हैं अल्कोहल का सेवन करते हैं, तंबाकू वगैरह, गुटखा वगैरह खाते हैं या फिर चाय या कॉफ़ी वगैरह ज़्यादा पीते हैं, तो उसके कारण ये समस्या पुरुषों में बहुत अधिक पाई जाती है। तो इसके यहाँ पे मैं आपको नुस्खे भी बताऊंगी, आप दोनों में से कोई भी नुस्खा आजमा कर इस समस्या से छुटकारा पा सकते हो। और साथ ही साथ आपको कुछ इसके जो है परहेज भी बताऊंगी, आपको किन चीज़ों से किन चीज़ों का ध्यान रखना है, परहेज करने हैं। तो ये नुस्खा आप बच्चों से लेकर बड़ों तक, महिला पुरुष दोनों को दे सकते हो। इस नुस्खे के लिए सबसे पहले नुस्खे के लिए हम यहाँ पे सामग्री आपको दिखा रहे हैं। हमारे पास है अखरोट दोस्तों। अखरोट जो होता है इस समस्या से छुटकारा दिलाने के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, आप ज़रूर इसका इस्तेमाल करके देख सकते हो। जैसे मैंने बताया बच्चों से लेकर बड़ों तक, बच्चों के लिए यहाँ पे आधा जो अखरोट है वो काफ़ी है, यानी कि एक अखरोट के अंदर इस तरह की दो गिरी निकलती हैं, तो आपको बच्चों के लिए सिर्फ एक गिरी का इस्तेमाल करना है और बड़ों के लिए आप पूरे एक अखरोट का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे दिखा दिया है आपको। इसके साथ साथ अखरोट के साथ हमें दूसरी चीज़ और लेनी है, वो है हमारे पास किशमिश दोस्तों। यहाँ पे हम सादी किशमिश लेंगे, ये ब्राउन वाली।
एक बार में आप दोनों चीज़ 100-100 ग्राम लेकर आ जाएं और दोनों में आपका नुस्खा जो है कंप्लीट हो जाएगा। किशमिश की क्वांटिटी आपको बच्चों के लिए यहाँ पे 5-6 किशमिश लेनी है और बड़ों के लिए जस्ट उससे डबल कर लेना है आपको, 10 से 12 किशमिश के बीच में आप ले सकते हो। जैसे ये मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे, ये बच्चों की एक परफेक्ट खुराक है, बस इससे ज़्यादा नहीं देना क्योंकि ज़्यादा कोई भी चीज़ देते हैं उससे आपको फ़ायदे नहीं मिलते हैं, वो ऐसे ही चली जाती है। इसलिए आप नुस्खा जब भी आजमाएं तो लिमिट में चीज़ें लेकर आजमाना, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। ये खुराक यहाँ पे आप बड़ों के हिसाब से देख रहे हैं, इतनी बड़ों की खुराक रहेंगी। अब इसको इस्तेमाल किस तरीके से करना है, नुस्खा बनाकर कैसे तैयार करना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप ध्यान से देखना, कोई भी चीज़ इसमें मिस ना करना जिससे कि आपका नुस्खा आपको अच्छे से फ़ायदा दे। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं हमने अखरोट की गिरी भी और किशमिश भी, दोनों चीज़ें धो कर लेनी है। जैसे मैंने बताया बच्चों के लिए बना रहे हैं तो भी, बड़ों के लिए बना रहे हैं तो भी, क्वांटिटी का आपको मैंने बता ही दिया है, लेकिन धो के ही इस्तेमाल करना है क्योंकि बाद में आप इसको नहीं धो सकते हैं। इसलिए यहाँ पे 2-3 बार पानी लेकर आपको धो लेना है। अखरोट की गिरी तो बिल्कुल साफ हो जाती क्योंकि मैंने साबुत अखरोट में से निकाली है इसको, और किशमिश है इनके ऊपर थोड़ी सी धूल मिट्टी रहती है तो आप 1-2 बार पानी लेकर इसे अच्छे से धो लेना। एक चीज़ और ध्यान रखनी यहाँ पे, रोज़ाना आपको ये नुस्खा ताज़ा बनाकर जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही आपको लेना है। इसको आप एक साथ भिगोकर या फिर धोकर ना रखें, रोज़ाना आपको ये तैयार करके तुरंत ही ले लेना है, बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। अब ये नुस्खा जो है ना आप देख रहे हैं हमने 2-3 पानी से धोया इसको, फिर इसमें हमने डाला है थोड़ा सा साफ पानी जो पानी पीने के लिए इस्तेमाल करते हो। ध्यान ये रखना यहाँ पे आपको फुल गिलास भर के पानी नहीं डालना है। और साथ ही साथ आपको ये जो अखरोट हैं ये 15 से 20 मिनट के लिए ही इस तरीके से भिगोनी है, ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा, उससे ज़्यादा नहीं। इनको एकदम सॉफ्ट नहीं करना है हमें, ये चीज़ ध्यान रखना। जैसे हम कई बार बताते हैं शाम को भिगोकर सुबह खाना फ़ायदा मिलेगा, लेकिन जिनको ये समस्या है ना उनको जो है अखरोट बिल्कुल किशमिश और अखरोट सॉफ्ट नहीं करने हैं। 15-20 मिनट भिगोकर और शाम को सोने से पहले ये खाना है। आप जब भी खा पी कर अच्छे से बैठ जाएं टीवी मोबाइल देखने तो अपने पास इसे रख लेना। 15-20 मिनट भीगते ही और आपको ये अच्छे से चबा चबा कर खाना। ऐसा नहीं कि मुंह में डालकर तुरंत आपने इसको थोड़ा सा चबा कर ही निकल लिया, नहीं, अच्छे से पेशेंस के साथ में थोड़ा चबा चबा कर इसे खाना। इसके साथ साथ कुछ चीज़ों का आपको और ध्यान रखना है, ये तो आपको रेगुलर करना ही है। एक तो रात को सोने से पहले आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी नहीं पीना है, चाय नहीं पीनी है, कॉफ़ी नहीं पीनी है, दूध वगैरह नहीं लेना है। और जो बच्चे हैं ना, बच्चों को भी आप जैसे शाम को सोने से पहले दूध पिलाते हैं तो आप दिन में दूध ज़्यादा पिलाएं और जो बच्चे हैं उनको शाम को थोड़ा सा पानी या दूध कम दें। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। तो पहले तो यहाँ पे आप देख रहे हैं नुस्खा कंप्लीट करने के लिए हमने यहाँ पे तिल लिया है दोस्तों। तिल कौन सा लेना है आपको, काला तिल।
काला तिल आप एक बार 100 ग्राम लेकर आ जाए, बहुत ज़्यादा मात्रा में ना लाएं क्योंकि ये जो है ना थोड़े दिन के बाद ही खराब होने लगती हैं, तो आपका वेस्ट ना जाए। आते समय एक चीज़ ध्यान रखना कि इसके अंदर इल्ली वगैरह कीड़े वगैरह ना हो, तो आप अच्छे से देख कर लाना क्योंकि ये दुकान में रखे रखे भी कई बार ख़राब हो जाते हैं और घर लाकर आप देखेंगे इसके अंदर आपको कीड़े दिख सकते हैं, क्योंकि मेरे साथ भी ये हुआ था, इसलिए मैं आपके साथ ये चीज़ शेयर कर रही हूँ। तो उससे क्या होता है कि आप कई बार दूर से चीज़ें लाते हैं और दोबारा वहाँ पे आप जाने के लिए आलस्य मार जाते हैं और आपकी ये चीज़ें जो है बेकार ही पैसे बेकार जाते हैं, इसलिए मैं बता रही हूँ आप वहीं से देखकर फिर लेकर आना। इसके साथ में आपको गुड़ लाना है दोस्तों, गुड़ ला सकते हो या फिर आप गुड़ का जो पाउडर आता है, शक्कर जिसे बोलते हैं गुड़ वाली, वो भी ले सकते हो। दोनों में से जो आपके पास रखी हो तो इस्तेमाल कर ले, लानी हो तो आप अपनी पसंद से कौन सी भी चीज़ ले आना। एक चम्मच आपको काले तिल लेने हैं। बच्चों के लिए आप दे रहे हैं तो तिल की मात्रा इससे आधी कर दें और पूरा नुस्खा ही मैं बता रही हूँ आपको। आपको बड़ों की अपेक्षा बच्चों को आधा क्वांटिटी में इसको देना है। एक चम्मच तिल के अंदर एक चम्मच ही भर के आपको गुड़ डालेंगे तो तोड़कर डाल लेना है और शक्कर ले रहे हैं आप, पाउडर ले रहे हैं तो एक चम्मच भर के डाल लेना। ध्यान इसमें ये रखना है जो तिल रहेंगे ना, इनको आपको हल्का सा सेकने के बाद में ही इस्तेमाल करना है। कच्चे तिल आपको इस्तेमाल नहीं करने हैं। इनको कढ़ाई में डालकर लगातार चलाते हुए पाँच मिनट सेक लेना, उसके बाद में ठंडे करके इस्तेमाल करना शुरू कर देना। अब ये चीज़ें हमने जो माप कर ले ली है, इन दोनों को अच्छे से मिला लेना है। अब यहाँ पे बात आती है, बड़े अगर इसे ले रहे हैं तो चबा कर खा लेंगे, बच्चों के लिए आपको पाउडर बनाकर इसके छोटे-छोटे लड्डू बना देना है, इस तरीके से इस्तेमाल करना। तो ये लगातार आपको सप्ताह दो सप्ताह देने हैं, आपकी समस्या जो है एकदम ठीक हो जाएगी। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।